नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में सुपर टेट एग्जाम के लिए शिक्षण कौशल से संबंधित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे, जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। यहाँ पर 25 प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। 25 में आपका कितना स्कोर सही होता है आप लोग लास्ट में कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, आप सभी लोग इसका आंसर बताइए। प्रश्न है दोस्तों, भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, आपको यही बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, बेहतर समझ, प्रभावी संप्रेषण के लिए सुनना, बोलना, पढ़ना और लेखन कौशलों का विकास, या फिर ए और बी दोनों, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य होता है बेहतर समझ का विकास करना, बेहतर समझ का विकास और साथ में प्रभावी संप्रेषण के लिए सुनना, बोलना, पढ़ना और लेखन कौशलों का विकास करना। ठीक है, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ए और बी यहाँ पर दोनों सही है, ए और बी दोनों कथन यहाँ पर सही है, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सुनना और बोलना निम्न में से किस कौशल के अंतर्गत आता है? सुनना और बोलना निम्न में से किस कौशल के अंतर्गत आता है? ऑप्शन है अंतर संबंधित कौशल, बाह्य संबंधित कौशल, शिक्षण कौशल या उपयुक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, सुनना और बोलना ये दोस्तों अंतर संबंधित कौशल के अंतर्गत आता है। ये बाह्य संबंधित कौशल नहीं है, ये अंतर संबंधित कौशल के अंतर्गत आता है, इसे ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। भाषा कौशल विकसित करने की प्रमुख युक्ति है। भाषा कौशल विकसित करने की प्रमुख युक्ति क्या है आपको बताना है। ऑप्शन है कहानी, कथन और नाटक, प्रश्नोत्तर, शब्द निर्माण व खेल, व्यक्तियों या वस्तुओं के बारे में पहेली, निबंध व पत्र लेखन या उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, भाषा कौशल विकसित करने की प्रमुख युक्ति के अंतर्गत कहानी भी आता है और साथ में कथन और नाटक भी आता है। ये दोस्तों भाषा कौशल विकसित करने की प्रमुख युक्ति के अंतर्गत आता है। साथ में दोस्तों प्रश्नोत्तर, शब्द निर्माण व खेल भी आता है, व्यक्तियों या फिर वस्तुओं के बारे में पहेली या फिर निबंध या पत्र लेखन, ये सभी दोस्तों भाषा कौशल विकसित करने की प्रमुख युक्तियों के अंतर्गत आते हैं। इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। कहानी कथन के द्वारा किस भाषा कौशल का विकास होता है? कहानी कथन के द्वारा किस भाषा कौशल का विकास होता है आपको यह बताना है। सुनने के कौशल का विकास होता है या फिर वाक कौशल का या लेखन कौशल का या उपयुक्त सभी का। वीडियो ध्यान से आप लोग देखते चलिए, यहाँ पर सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
देखिए दोस्तों, कहानी कथन के द्वारा सुनना, बोलना एवं लेखन कौशल का विकास होता है, इसलिए दोस्तों आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। सुनने का कौशल का भी विकास होता है, वाक कौशल का भी विकास होता है, लेखन कौशल का भी विकास होता है। अगला प्रश्न है, शब्द निर्माण खेल में किस भाषा कौशल का विकास होता है? शब्द निर्माण खेल में किस भाषा कौशल का विकास होता है? समझना कौशल, बोलना कौशल, बोधन कौशल या उपयुक्त सभी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, शब्द निर्माण खेल में समझना, बोलना एवं बोधन कौशल का विकास होता है, मतलब सभी कौशलों का यहाँ पर विकास होता है शब्द निर्माण खेल में। ठीक है, तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। भारतीय संविधान में कुल कितनी भाषाओं का उल्लेख है? ऑप्शन है 18, 22, 24, 26। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान में कुल 22 भाषाओं का उल्लेख है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। भारत सरकार के अनुसार प्राथमिक स्तर पर कितनी भाषाएं पढ़ाई जाती हैं? भारत सरकार के अनुसार प्राथमिक स्तर पर कितनी भाषाएं पढ़ाई जाती हैं? ऑप्शन है मातृभाषा अथवा क्षेत्रीय भाषा, संघ की राजभाषा अथवा संघ की सह राजभाषा, आधुनिक भारतीय भाषा अथवा विदेशी भाषा, उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, भारत सरकार के त्रिभाषा सूत्र के अनुसार प्रत्येक शिक्षार्थी को मातृभाषा अथवा क्षेत्रीय भाषा सीखनी होगी और साथ में संघ की राजभाषा अथवा संघ की सह राजभाषा भी सीखनी होगी। संघ की राजभाषा हिंदी है, सह राजभाषा अंग्रेजी है और आधुनिक भारतीय भाषा अथवा विदेशी भाषा भी सीखना होगा। मतलब ये सभी सीखना होता है, मतलब इन सभी की पढ़ाई होती है। तो उपर्युक्त सभी आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा, डी ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। प्रथम भाषा से क्या आशय है आपको यह बताना है। हिंदी भाषा, संस्कृत भाषा, अंग्रेजी भाषा, बचपन में सीखी गई भाषा। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, प्रथम भाषा से तात्पर्य है बचपन में सीखी गई भाषा। क्या है? बचपन में सीखी गई भाषा। प्रथम भाषा से यही आशय होता है, बचपन में सीखी गई जो भाषा होती है वह प्रथम भाषा होती है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर शिक्षण का माध्यम क्या होना चाहिए? ऑप्शन है हिंदी भाषा, संस्कृत भाषा, क्षेत्रीय भाषा या अंग्रेजी भाषा। इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, प्राथमिक स्तर पर शिक्षण का माध्यम क्षेत्रीय भाषा होना चाहिए। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, क्षेत्रीय भाषा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। द्वितीय भाषा से आशय है, ऑप्शन है हिंदी, अंग्रेजी, क्षेत्रीय, हिंदी अथवा अंग्रेजी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, हमारे देश में द्वितीय भाषा में सामान्यतः हिंदी अथवा अंग्रेजी है। द्वितीय भाषा क्या है? हिंदी और अंग्रेजी है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे।
तृतीय भाषा का शिक्षण कब प्रारंभ किया जाता है? द्वितीय भाषा प्रारंभ करने के एक वर्ष बाद, या द्वितीय भाषा प्रारंभ करने के दो वर्ष बाद, या द्वितीय भाषा प्रारंभ करने के तीन वर्ष बाद, या उपयुक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताइए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए दोस्तों, तृतीय भाषा का शिक्षण दोस्तों द्वितीय भाषा प्रारंभ करने के एक वर्ष बाद प्रारंभ किया जाता है। कब किया जाता है? द्वितीय भाषा प्रारंभ करने के एक वर्ष बाद प्रारंभ किया जाता है तृतीय भाषा का शिक्षण। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, स्वाभाविक रूप से कौन सी भाषा सीखी जाती है? स्वाभाविक रूप से कौन सी भाषा सीखी जाती है आपको यह बताना है। हिंदी, संस्कृत, मातृभाषा, अंग्रेजी। इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों स्वाभाविक रूप से मातृभाषा सीखी जाती है। कौन सी भाषा? मातृभाषा सीखी जाती है, इसे आप लोग जानते हैं। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, न्यूनतम अधिगम स्तर की कक्षा में शिक्षक का मार्गदर्शन होता है। ऑप्शन है अधिगम उद्देश्यों के निर्धारण में, या फिर अधिगम उद्देश्यों के पहचान में, या अधिगम प्रतिफलों के मापन में, या उपयुक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, न्यूनतम अधिगम स्तर की कक्षा में शिक्षक का मार्गदर्शन दोस्तों अधिगम उद्देश्यों के निर्धारण में होता है, साथ में अधिगम उद्देश्यों के पहचान में भी होता है और अधिगम प्रतिफलों के मापन में भी होता है। इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ठीक है, डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, भाषा कौशलों के रूप में परिणत आधारभूत कौन सी क्रिया शामिल होती है? भाषा कौशलों के रूप में परिणत आधारभूत कौन सी क्रिया शामिल होती है आपको यह बताना है। सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, भाषा कौशलों के रूप में परिणत चार आधारभूत क्रियाएं शामिल होती हैं। कौन-कौन? सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। इन्हें आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, सुनना कौशल के विकास के लिए उपयुक्त विधि है। सुनना कौशल के विकास के लिए उपयुक्त विधि कौन सी है? व्याख्यान विधि, कहानी कथन विधि, आगमन विधि, निगमन विधि। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, सुनना कौशल के विकास के लिए उपयुक्त विधि है कहानी कथन विधि। कौन सी विधि? कहानी कथन विधि। इसलिए बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। अगला प्रश्न है, कक्षा में कौन सा कौशल अनेक दक्षताओं के विकास में सहायक है? ऑप्शन है कहानी कथन विधि, व्याख्यान विधि, प्रश्नोत्तर विधि, मूक वाचन विधि। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, कक्षा में कहानी सुनाना विभिन्न कौशलों के अंतर्गत अनेक दक्षताओं का विकास करने में सहायक होता है, इसलिए आपका यहाँ पर कहानी कथन विधि बिल्कुल राइट है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है।
अगला प्रश्न देखेंगे, शिक्षार्थियों के लिए चयनित विषय वस्तु निम्न में से किस प्रकार की होनी चाहिए? ऑप्शन है शिक्षक की आवश्यकता एवं रुचि वाली होनी चाहिए, या शिक्षक के विवेक पर आधारित होनी चाहिए, या अधिगम प्रक्रिया के अनुसार, या शिक्षार्थियों की आवश्यकता एवं रुचि वाली होनी चाहिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए दोस्तों, शिक्षार्थियों के लिए चयनित विषय वस्तु शिक्षार्थियों की आवश्यकता एवं रुचि के अनुसार होनी चाहिए, आवश्यकता एवं रुचि वाली होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, शिक्षार्थियों की आवश्यकता एवं रुचि वाली होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भाषा का ज्ञान कैसे प्रारंभ होता है? भाषा का ज्ञान कैसे प्रारंभ होता है? लिखित उच्चरित भाषा से, मौखिक उच्चरित भाषा से, लिखित एवं मौखिक उच्चरित भाषा से, उपर्युक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, भाषा का ज्ञान मौखिक उच्चरित भाषा से प्रारंभ होता है। कैसे होता है? भाषा का ज्ञान मौखिक उच्चरित भाषा से प्रारंभ होता है और बच्चा इसे सुनकर सीखता है, इसलिए आपका यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है, मौखिक उच्चरित भाषा से भाषा का ज्ञान प्रारंभ होता है। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, भाषा का कितने प्रतिशत प्रयोग मौखिक रूप से सुनने और बोलने में होता है? ऑप्शन है सत्तर प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत, पंचानवे प्रतिशत, पचास प्रतिशत। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, अनेक शोध अध्ययनों से पता चलता है कि भाषा का पंचानवे प्रतिशत प्रयोग मौखिक होता है। कैसे होता है? मौखिक होता है, अर्थात सुनना और बोलना। मौखिक का मतलब सुनना और बोलना। तो भाषा का पंचानवे प्रतिशत प्रयोग मौखिक रूप से सुनने और बोलने में होता है। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। कक्षा में किया जा सकने वाला श्रवण संबंधी क्रियाकलाप कौन सा है? कक्षा में किया जा सकने वाला श्रवण संबंधी क्रियाकलाप कौन सा है? कविता सुनना, कहानी सुनना, संवाद सुनना, उपयुक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, कक्षा में किए जा सकने वाले श्रवण संबंधी क्रियाकलाप हैं कविता सुनना, कहानी सुनना, संवाद सुनना। अर्थात यहाँ पर दोस्तों उपयुक्त सभी आपका यहाँ पर राइट है। ये सभी दोस्तों कक्षा में श्रवण संबंधी क्रियाकलाप से संबंधित है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न ध्यान से देखिए, बोलना और मुखर पाठन क्रिया से आशय है। बोलना और मुखर पाठन क्रिया से क्या आशय है? बोलते समय किसी छवि सामग्री की सहायता नहीं ली जाती, जबकि मुखर पाठन में पाठक लिखित व छपी हुई सामग्री को पढ़ता है। अगला ऑप्शन है, बोलते समय छपी सामग्री की सहायता ली जाती है, जबकि मुखर पाठन में पाठक लिखित सामग्री की सहायता नहीं लेता है। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, बोलना और मुखर पाठन दोनों ही क्रियाओं में लगभग एक जैसी प्रक्रिया होती है, लेकिन दोस्तों इनमें केवल एक अंतर यह होता है कि बोलते समय किसी छपी सामग्री की सहायता नहीं ली जाती है, जबकि मुखर पाठन में पाठक लिखित व छपी हुई सामग्री को पढ़ता है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे।
बोलने और मुखर पाठन की प्रमुख विशेषता है। ऑप्शन है शब्दों पर जोर देना, अनुतान, स्वर परिवर्तन, उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, बोलने और मुखर पठन में कुछ समान विशेषताएं हैं, जैसे कि शब्दों पर जोर देना, अनुतान, स्वर परिवर्तन जिसे स्वर में उतार चढ़ाव कहते हैं। ये सभी दोस्तों बोलने और मुखर पाठन की विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है, उपर्युक्त सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोलने और पढ़ने में अंतर है। बोलने और पढ़ने में क्या अंतर है आपको बताना है। बोलने में लिखित सामग्री का उपयोग करते हैं, जबकि बोलकर पढ़ने में लिखित सामग्री का उपयोग नहीं करते हैं, पहला ऑप्शन है। दूसरा है बोलने में लिखित सामग्री का प्रयोग नहीं करते, जबकि बोलकर पढ़ने में लिखित सामग्री का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, बोलने और पढ़ने में अंतर यह है कि बोलने में लिखित सामग्री का प्रयोग नहीं करते हैं, जबकि बोलकर पढ़ने में लिखित सामग्री का प्रयोग करते हैं। इसलिए दोस्तों आपका यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। बोलने और पढ़ने में यही अंतर है कि बोलने में लिखित सामग्री का प्रयोग नहीं करते हैं, जबकि बोलकर पढ़ने में लिखित सामग्री का प्रयोग करते हैं। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, बोलने और बोलकर पढ़ने में समान विशेषता क्या है? ऑप्शन है शब्दों पर जोर, अनुतान, आवाज में परिवर्तन या आरोह अवरोह या उपयुक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, बोलकर पढ़ने और बोलने में एक जैसी विशेषताएं होती है, जैसे कि शब्दों पर जोर, अनुतान, आवाज में परिवर्तन या आरोह अवरोह। यहाँ पर दोस्तों आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। इस प्रकार से दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।